हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं एक पिद्दी कंपनी अर्थात पेनी शेयर जो A R C finance limited share की, क्योंकि इससे संबंधित जो क्यू टू का रिजल्ट आना था नौ नवंबर को फिलहाल जारी कर दिया गया है। तो हम इसके क्यू टू का रिजल्ट है उसको हम डिटेल से इस वीडियो में देखने वाले हैं और ये भी देखने वाले हैं कि चूँकि ये नौ नवंबर का इसका रिजल्ट जारी हुआ था तो इसका जब दस नवंबर को मार्केट खुला था तो उस पर क्या प्रभाव पड़ा था। तो इन सब चीज़ों को हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं इसका जो रिजल्ट आया था वो नौ नवंबर को आया था और उससे संबंधित डेटा नीचे दिए गए हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसमें सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि ये जो रिजल्ट पेश हुआ है उसमें कंसोलिडेटेड और स्टैंड एलोन जो रिजल्ट होता है उसको साथ में मर्ज करके पेश किया गया है। तो यहाँ पे आप देखिए ये ये जो क्वार्टर आप देख रहे हैं ये सेगमेंट जो है सितंबर क्वार्टर का सेगमेंट है दो हज़ार तेईस का, और ये जून क्वार्टर का सेगमेंट दो हज़ार तेईस का है, और ये पिछले साल सितंबर क्वार्टर का सेगमेंट दो हज़ार बाईस का इसमें दिखाया गया है। और इसमें अगर हम सबसे पहले रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की बात करें अर्थात टोटल रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो कि इसका मेन बिजनेस होता है उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखिए कि इसने टोटल इस क्वार्टर में सैंतालीस लाख चौंसठ हज़ार का कारोबार किया है, जो कि पिछले सेम क्वार्टर यानी सितंबर दो हज़ार बाईस में बानवे लाख का कारोबार किया था। तो इस हिसाब से आप देखिए इसके कारोबार लगभग आधा हुआ होता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि इसका मेन कारोबार है। जबकि ईयर ऑन ईयर बेस की अगर हम बात करें तो इसे चालीस लाख का टोटल कारोबार करा था जून दो हज़ार तेईस में, वो बढ़ के सैंतालीस लाख चौंसठ हज़ार पर पहुँचता हुआ नज़र आ रहा है। जो ये बता रहा है कि ये जो कंपनी है ये ईयर ऑन ईयर बेस पे तो बहुत ही घटिया परफॉर्मेंस निकाल के दी है, लेकिन क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस निकाल के दी है। यहीं पे अगर हम बात कर लें अगर कि इस ये किस सेगमेंट में सबसे अच्छा खासा परफॉर्मेंस करी है तो ये सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट इनकम के रूप में सारे के सारे परफॉर्मेंस निकाल के दी है। और ये इंटरेस्ट से इस क्वार्टर में सैंतालीस लाख का कारोबार करी है, जबकि सितंबर दो हज़ार बाईस के क्वार्टर में ये पैंतीस से छत्तीस लाख का कारोबार करी थी। तो ये ईयर ऑन ईयर बेस पे इसके इंटरेस्ट इनकम के कारोबार में वृद्धि दिखाई दे रही है। वहीं क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी अच्छी खासी वृद्धि दिखती दिखाई दे रही है। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे इसके टोटल इनकम की, तो इसका जो टोटल इनकम फिलहाल रहा है वो रहा है इस क्वार्टर में वो सैंतालीस सौ चौंसठ लाख का रहा है, जबकि पिछले सेम क्वार्टर में ये बानवे लाख का रहा था। तो इसका जो टोटल इनकम है फिलहाल आधा होता हुआ नजर आ रहा है ईयर ऑन ईयर बेस पे, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे इसमें मामूली वृद्धि दिखाई दे रही है इसके टोटल इनकम में। अब हम अगर बात कर लें इसके टोटल एक्सपेंस की, तो इसका जो टोटल एक्सपेंस फिलहाल दिखाई दे रहा है वो उसमें अच्छी खासी गिरावट देखी जा रही है। और इस क्वार्टर सितंबर दो हज़ार तेईस के क्वार्टर में जहां इसका टोटल एक्सपेंस लगभग इक्कीस लाख के आसपास था, वो फिलहाल वो फ़िलहाल जो है सितंबर दो हज़ार बाईस में अस्सी लाख के आसपास था। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि इसका जो ईयर ऑन ईयर बेस पे जो टोटल एक्सपेंस है उस पर अच्छा कंट्रोल करते हुए दिखाई दिखाई दे रही है ये कंपनी। वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी इसने अपने टोटल एक्सपेंस पे अच्छा खासा कंट्रोल दिखाते हुए जो सत्ताईस से अट्ठाईस लाख का टोटल एक्सपेंस करी थी जून के क्वार्टर में, वो फिलहाल घट के इक्कीस लाख पे होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसका प्रभाव अभी आगे इनकम पे भी देखने को मिलेगा, क्योंकि इसने अपने जो एक्सपेंस है उसमें अच्छा खासा जो है ग्रोथ दिखाते हुए इसमें अच्छी खासी कमी करी है। अब हम अगर बात कर लें इसमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, तो इसका जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है यहाँ पे आप देखिए, इसमें आप देख रहे होंगे कि इसने अच्छा खासा ग्रोथ दिखाया है। अभी हम आपको बताए थे कि इसने टोटल एक्सपेंस में अच्छी खासी कमी करी है, जिसका प्रभाव आपको आगे देखने को मिलेगा। वो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इसने एक्सपेंस में जो है अच्छा खासा ग्रोथ दिखाने और कमी करने के कारण यहाँ पे आप देखिए कि ये इसका इस क्वार्टर यानी सितंबर दो हज़ार तेईस के क्वार्टर में लगभग सत्ताईस लाख का टोटल कारोबार करी है, जो कि पिछले सेम क्वार्टर में बारह लाख का कारोबार करी थी और जून के क्वार्टर में ये बारह लाख उनतालीस हज़ार का टोटल कारोबार करी थी। तो ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, न केवल ईयर ऑन ईयर बेस पे अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाते हुए नज़र आ रही है, बल्कि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस इसने दिखाया है। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे इसका प्रॉफिट फॉर the period, जो कि इसका ओरिजिनल प्रॉफिट होता है, इसे हम नेट प्रॉफिट के नाम से जानते हैं, जिसमें से टैक्स के अलावा अदर जो भी खर्चे हैं वो घटाने के बाद जो प्रॉफिट बचता है उसे हम इसके माध्यम से जानते हैं। जो कि यहाँ पे अगर हम बात करें सितंबर दो हज़ार तेईस के क्वार्टर में, तो ये लगभग बीस लाख का टोटल ये प्रॉफिट करके दी है नेट प्रॉफिट। और ये इसलिए ये प्रॉफिट निकल के आ रहा है क्योंकि इसने क्वार्टर क्वार्टर बेस पे के साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेस पे अपने खर्चे में गजब का कंट्रोल दिखाया है। वहीं अगर हम बात करें कि इसका जो पिछले सेम क्वार्टर यानी सितंबर दो हज़ार बाईस की, तो इसमें लगभग नौ लाख का टोटल जो है नेट प्रॉफिट हुआ था, जो कि दो गुना होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम बात करें क्वार्टर क्वार्टर बेस पे, तो जून दो हज़ार तेईस में जहां ये नौ लाख सत्रह हज़ार का टोटल कारोबार करी थी, इसको नेट प्रॉफिट हुआ था, उस वो बढ़ के फ़िलहाल दो गुने से ज़्यादा होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये इसलिए संभव हो सका है क्योंकि इसने अपने खर्च खर्चे पर गजब का कंट्रोल दिखाया है। यहीं पे अगर हम बात करने कर लें कि इसका अर्निंग पर शेयर क्या रहा है, तो इसका अर्निंग पर शेयर भी आप देख रहे हैं कि लगभग दो गुना होता हुआ नज़र आ रहा है, न केवल ईयर ऑन ईयर बेस पे बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी। तो जो ये बता रहा है कि ये जो कंपनी है इसने अपने खर्चे पे कंट्रोल अच्छा करने के कारण ही इसका जो रिजल्ट निकल के आया है एक तरीके से फाइव स्टार रिजल्ट आप कह सकते हैं। हालांकि इसका इस कंपनी का जो मेन बिजनेस है जिससे ये कमाई है उसमें भी अच्छा खासा इसने ग्रोथ दिखाया है, जो कि इंटरेस्ट के माध्यम से जो इसको इनकम हुआ है उसमें भी अच्छा खासा ग्रोथ दिखाया है। लेकिन इसने सिक्योरिटी जो बेची है उसमें अच्छा खासा जो है घाटा होने के कारण इसमें आप देख रहे होंगे ये कंपनी फ़िलहाल ये इसका जो टोटल इनकम हुआ था उसमें ईयर ऑन ईयर बेस पे जो है उतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं दिखाई थी, लेकिन इसने अपने खर्चे पे इतना अच्छा कंट्रोल दिखाया है जिसके कारण ये फ़िलहाल प्रॉफिट में आती हुई नज़र आ रही है। नौ नवंबर को जब इसका रिजल्ट जारी हुआ था तो उसके साथ कुछ अपडेट भी निकल के आए थे और वो ये अपडेट ये थे कि इसमें इसके जो मैनेजमेंट है उसमें कुछ बदलाव भी हुए थे, वो भी हम चलिए इसमें देख लेते हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो मैनेजमेंट में इसमें बदलाव हुआ है, इसमें इसके मेंबर के बारे में तो बताया गया है, साथ ही साथ इसमें कुछ जो बदलाव हुए हैं उसके बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल से बताया गया है। और यहाँ पर आप देखिए कुछ अपॉइंटमेंट में हुए हैं जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ कंपनी के बारे में यहाँ पर बताया गया और पाँच साल के पीरियड के लिए ये बता दी ये जो है मैनेजिंग डायरेक्टर बनाए गए हैं जो वीरेंद्र के आर सोनी हैं उनको। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें कुछ जो है इनके मैनेजमेंट में भी बदलाव होते हुए नजर आ रहे हैं। अगर बात करें चूंकि ये रिजल्ट जो है नौ नवंबर को निकल के आया था तो उसके बाद एक दिन पूरा मिला था कारोबार के लिए, तो इसका प्रभाव क्या पड़ा मार्केट पे। तो यहाँ पे आप देखिए मार्केट ने इसे न ही नेगेटिव वे में लिया है न ही पॉजिटिव वे में। और यहाँ पे आप देखिए कि ये जो है फ्लैट जीरो परसेंट का रिटर्न निकाल के दस तारीख को दी थी। और ये जो हालांकि आप देखेंगे हो सकता है कि सोमवार को जब मार्केट खुले तो इसमें अपर सर्किट भी लग जाए, क्योंकि ये जो कंपनी है इसने परफॉर्मेंस न केवल ईयर ऑन ईयर बेस पे अच्छा दिखाया है बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस इस कंपनी ने दिखाया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फ़िलहाल ये सत्तर पैसे के आसपास ट्रेड कर रही है। वहीं अगर हम बात करें पान के चार्ट पैटर्न की तो इसने लगभग डेढ़ परसेंट का रिटर्न निकाल कर दिया है। छः महीने में पाँच साढ़े पाँच परसेंट का निगेटिव रिटर्न, जबकि छः महीने की बात करें तो लगभग ये आठ परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुकी है। जबकि ईयर टेलेट की अगर हम बात करें तो लगभग इक्कीस परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल कर दी है। वहीं एक साल में इसने लगभग साढ़े पाँच परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल कर दिया है। जबकि मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो ये चूँकि एक पेनी शेयर है तो ये एक रुपये पच्चीस पैसे पर लिस्ट हुई थी तब से लेके और ये छः रुपये से ऊपर भी गई थी, यहाँ पर आप देख रहे हैं। उसके बाद फिलहाल इसमें गिरावट पे गिरावट ही दिखाई दे रही है और ये अपने ऑल टाइम लो यानी चौवालीस परसेंट की गिरावट के साथ ये फिलहाल मिल रही है। चूँकि आप जानते हैं ये एक पेनी शेयर है, इसमें अतः इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करें। साथ ही साथ इस कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस तो ज़रूरी है, क्योंकि ये अगर बिना फंडामेंटल एनालिसिस के अगर लगाएंगे, इसमें अगर कोई भी इन्वेस्टर अगर पैसा लगाता है तो उसके डूबने की संभावना सर्वाधिक होती है, क्योंकि ये जो कंपनी है ये अचानक अपर सर्किट और लोअर सर्किट में ही ये पेनी शेयर काम करते हैं। और जब भी कोई कंपनी पेनी शेयर होती है तो उसकी बनने की जितनी संभावना होती है उतनी डूब उससे बंद होने की भी उतनी ही संभावना होती है। तो इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने जो है वित्तीय सलाहकार से संपर्क करते हुए कोई भी पैसा लगाएं वो सोच समझ के लगाना चाहिए। अब हम अगर बात कर लें इसके बी एस ई पे कारोबार की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दस नवंबर को जो मार्केट खुला था तो यहाँ पे आप देखिए कि इसमें टोटल जो क्वांटिटी ट्रेड हुई थी वो बारह लाख अड़तालीस हज़ार शेयरों की टोटल ट्रेडिंग हुई थी। जो ये बता रहा है इसमें अच्छे खासी वॉल्यूम के साथ ट्रेडिंग हुई है बी एस ई पे, जिसमें से आठ लाख शेयर डिलीवरी के रूप में उठा लिए गए हैं, लगभग पैंसठ परसेंट। जो ये दिखा रहा है कि पेनी शेयर होने के बावजूद भी इसमें अच्छी खासी डिलीवरी उठाई जा रही है। हालांकि इसने क्वार्टर क्वार्टर बेस पे और ईयर ऑन ईयर बेस पे अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया है। तो हो सकता है ये जो जो डिलीवरी जो इन्वेस्टर उठा रहे हैं वो शायद उनको लग रहा है कि आने वाले समय में हो सकता है इसमें अच्छा खासा ग्रोथ दिखाई दे। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है वो आपको ऐसे ही समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।